छह राज्यों के कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस बिस्नोई ने एक बार फिर से एक बड़े व्यक्ति को जान से मारने की धमकी दी है। इस बार लॉरेंस बिस्नोई ने ना तो फोन पर जान से मारने की धमकी दी है, ना ही किसी गुर्गों के जरिए फायरिंग करके धमकी दिलवाई है, बल्कि इस बार लॉरेंस बिस्नोई ने गुजरात के अहमदाबाद की साबरमती जेल में बैठकर एक चिट्ठी लिखकर एक बड़े व्यक्ति को जान से मारने की धमकी दी है। ना सिर्फ जान से मारने की धमकी, बल्कि उन्हें जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल करके उन्हें अपमानित भी किया है। और लॉरेंस बिस्नोई ने जो धमकी दी है, जो मामला निकलकर सामने आ रहा है, कोई छोटा मोटा व्यक्ति नहीं है, उसके बारे में बताऊंगा। इससे पहले वो आरोप लगा चुके हैं नीरज बवाना के ऊपर भी, लेकिन इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी एंगल इसमें देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों, लॉरेंस बिस्नोई ने किस बड़े नेता को जान से मारने की धमकी दी है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का उसमें क्या कुछ गठजोड़ निकलकर सामने आ रहा है, नरेंद्र मोदी का नाम क्यों लॉरेंस बिस्नोई के इस धमकी में निकलकर सामने आ रहा है, और तीसरा ये कि जिस व्यक्ति को जान से मारने की धमकी देने की बात अब निकलकर सामने आ रही है, क्या वाकई में उसे जान से मारने की धमकी भी मिली है? क्योंकि इससे पहले उसने दिल्ली के कुख्यात गैंगस्टर और दिल्ली के दाऊद कहे जाने वाले नीरज बवाना को लेकर भी इस तरह से हल्ला काट रखा था। फिलहाल एक एक बातें आपको विस्तार से इस वीडियो के अंदर बताएंगे आपको, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है देवनाथ पांडे और आप देख रहे हैं रोजाना की तरह BDF NEWS की क्राइम सीरीज खलनायक। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे बताऊं कि लॉरेंस बिस्नोई इस वक्त दिल्ली में, पंजाब में, हरियाणा में कहीं भी नहीं है। इस वक्त लॉरेंस बिस्नोई गुजरात के अहमदाबाद की साबरमती जेल में कैद है। साबरमती जेल दरअसल मैं आपको बताऊं थोड़ा सा, तो एक ऐसी जेल कही जाती है जहां पर तिहाड़ भी फेल है उसके आगे। वहां पर ना तो अपराधी के पास कोई फोन वगैरह वगैरह पहुंचता है, ना ही अपराधी किसी भी तरह से कोई चिट्ठी उट्ठी लिखकर किसी गैंगस्टर या किसी को भी जान से मारने की धमकी दे सकता है। मतलब कि अगर हम देखें, इस बात की हम पुष्टि करेंगे अभी, लॉरेंस बिस्नोई ने दरअसल पूरी खबर आप सुनिए पहले। एक नेता हैं भीम सेना के जिनका नाम है सतपाल तंवर, और इनका अब आरोप है कि लॉरेंस बिस्नोई ने 2 अप्रैल के शाम 5 बजे इन्हें एक चिट्ठी भेजी जिसमें जान से मारने की धमकी तो उसने दी ही दी थी, लेकिन उसने ये भी कहा था कि आ, जो आ, हमारे संविधान के निर्माता हैं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी, उनको लेकर भी लॉरेंस बिस्नोई ने कुछ अमर्यादित शब्दों का इस्तेमाल किया है। अगर ऐसा है तो वाकई में बहुत गलत है। बाबा साहब का सम्मान तो सब हमेशा करते हैं, लेकिन लॉरेंस बिस्नोई ने सतपाल तंवर को जान से मारने की धमकी क्यों दी है, ये दरअसल जानकारी निकलकर सामने आ रही है। उसमें ये कहा जा रहा है कि लॉरेंस बिस्नोई ने जो चिट्ठी लिखी है उस चिट्ठी में उसने दरअसल ये कहा है कि तू प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो बुराई करता है या बुराई करते हो उसे मत करो, उसे बंद कर दो करना, वरना तुम्हारा अंजाम बहुत बुरा होगा। तो ये मुख्य बातें हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम लेकर लॉरेंस बिस्नोई के चिट्ठी में जान से मारने की धमकी की बात अब कहीं ना कहीं परेशानी का सबब बनी हुई है। इस पूरे मामले में सबसे पहले देखा जाए तो जो वहाँ के गुरुग्राम सेक्टर सैंतीस थाने के एसएचओ हैं सत्यवान जी, उन्होंने एफआईआर दर्ज कर लिया है और अब लॉरेंस बिस्नोई से पूछताछ करने की बात कही जा रही है। लेकिन लॉरेंस बिस्नोई से पूछताछ संभव नहीं है दोस्तों। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि गृह मंत्रालय ने अब से पहले चार से पाँच महीने पहले एक आदेश, निर्देश जो भी समझिए आप, दिया था, जिसमें साफ तौर से कहा गया था कि लॉरेंस बिस्नोई को गुजरात के अहमदाबाद जेल से ना तो किसी राज्य की पुलिस कस्टडी में ले सकती है, ना प्रोडक्शन रिमांड पर ले सकती है। लॉरेंस बिस्नोई से किसी भी तरह की कोई पूछताछ हो ही नहीं सकती है। ये एक बड़ा सवाल है कि अब गुरुग्राम के जो सेक्टर सैंतीस की पुलिस है वो लॉरेंस बिस्नोई से कैसे इस मामले में पूछताछ करेगी। लेकिन दोस्तों आप थोड़ा सा नज़र दौड़ाइए तो आ, कहीं ना कहीं हमें आ, ये ज़रूर मालूम चलेगा कि लॉरेंस बिस्नोई के नाम की जो चिट्ठी लिखी है सतपाल तंवर को जान से मारने की, उसमें ये कहा गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बुराई मत करो नहीं तो मार दिए जाओगे। बड़ा सवाल है कि नरेंद्र मोदी के नाम पर लॉरेंस बिस्नोई इस तरह से हरकतें क्यों करेगा, लेकिन फिलहाल ये जांच का विषय है, हम इसमें केवल एनालिसिस कर सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं, लेकिन खबरों के अंदर की सच्चाई क्या है ये पुलिस जांच के बाद ही मालूम चलेगा। लेकिन दोस्तों सतपाल तंवर जो हैं भीम सेना के चीफ हैं, इनका नाम मैंने सबसे पहले उस वक्त सुना था जब सिद्धू मूसेवाला की हत्या हुई थी। सिद्धू मूसेवाला के हत्या के बीच में इनके नाम को लेकर एक खबर आई थी जब इन्होंने कहीं ना कहीं नीरज बवाना के ऊपर बड़ा आरोप लगाया था और ये कहा गया था कि नीरज बवाना की इनके वकील से कुछ बहस हुई थी और जान से मारने की धमकी मिली थी। तो भाई साहब सतपाल मलिक साहब एक बार नीरज बवाना के ऊपर आरोप लगा चुके हैं, एक बार इस पूरे मामले में अब लॉरेंस बिस्नोई के ऊपर आरोप लगा चुके हैं। देखिए कई सारे लोग अपनी अपनी राय रखते हैं अलग अलग तरीके से, जिसमें अगर देखें तो ये कहा जा रहा है कि कभी कभी हमने देखा है कि इस केस में, ऐसे केसों में धमकी देने वाला कोई और होता है और लॉरेंस बिस्नोई या नीरज बवाना या फिर जितने भी इस तरह के फेमस कैरेक्टर हैं, फेमस गैंगस्टर हैं, उनके नाम का इस्तेमाल किया जाता है और पकड़े जाने के बाद बहुत बड़े बड़े खुलासे होते हैं। कई केसों में ये भी देखा गया है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आ, ये सब करके प्रसिद्धि हासिल करना चाहते हैं, लेकिन इस केस में अभी तक कुछ आउटपुट या फिर कहें कंक्लूजन नहीं निकला है कि लॉरेंस बिस्नोई ने ही धमकी दी है या नीरज बवाना ने ही सतपाल तंवर को जान से मारने की धमकी दी थी। लेकिन धमकी तो मिली है दोस्तों, लेकिन आ, अब आगे की जांच पड़ताल में बहुत सारी तस्वीरें क्लियर होंगी। लेकिन मैं एक बार फिर से कहता हूं, जाति सूचक शब्दों का जिस तरह से इस्तेमाल किया गया है वो गलत है, चाहे वो सतपाल तंवर हों या फिर बाबा साहब जो हमारे कानून के संविधान के रचयिता हैं भीमराव अंबेडकर जी, उन उन्हें अपमानित किया जा रहा है। ये सब गलत है दोस्तों, इस ऐसा नहीं होना चाहिए, चाहे वो जो हो।
पुलिस इस पूरे मामले में जांच पड़ताल कर रही है, लेकिन दोस्तों आप सोचिए, सतपाल तंवर का नाम बार-बार क्यों ऐसे हालात में निकलकर सामने आता है जो सवालों के घेरे में हो जाता है। इससे पहले भी जब हमने देखा था नीरज बवाना के ऊपर आरोप लगाया गया था तो ये खबर बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था, चर्चित हुआ था और कई मिलियन लोगों ने इसे देखा था। तो क्या सिर्फ प्रसिद्धि पाने के लिए कुछ ऐसा किया जा रहा है? किसी भी तरफ से कह रहा हूं मैं, अनुमान लगा रहा हूं, सवाल पूछ रहा हूं, अपने सवाल के जवाब नीचे रख सकते हैं। लॉरेंस बिस्नोई धमकी अभी नहीं दे सकता, इस बात की कम से कम हम कहें तो अस्सी फीसदी संभावना है, क्योंकि साबरमती जेल में आप देखिए जब से लॉरेंस बिस्नोई गया है तब से लॉरेंस बिस्नोई के नाम के चर्चे होने बंद हो गए हैं। यानी लॉरेंस बिस्नोई के नाम पर जो हर दस पंद्रह दिन में एक बार बड़े कांड होते थे, उन्हें कहीं ना कहीं अब उस पर ब्रेक देखने को मिला है। और ऐसे में लॉरेंस बिस्नोई चिट्ठी लिखकर जान से मारने की धमकी देगा, ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा अटपटा सा लग रहा है। लेकिन फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है। दोस्तों, जांच पड़ताल करने के बाद क्या कुछ कहानी है वो निकल कर सामने आएगी। आपको क्या लगता है आप ज़रूर बताइएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो में अगर आप तक अभी तक बने थे तो आपका दिल से आभार। नमस्ते, जय हिंद।